आपका मेरी नई वीडियो में बात करने वाले हैं crypto currency market के बारे में, बात करने वाले हैं luna coin के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है जो मुझे लगता है कि आपको बतानी बहुत ज़रूरी है। गाइस, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाना क्योंकि नोटिफिकेशन आपके पास पहले आएगी और आप उस वीडियो को जल्दी से देख लेंगे। Telegram पर नहीं जुड़े जहाँ पर कि मैं आपको free of cost crypto call provide करता हूँ, तो वहाँ पर जाके आप मुझे फॉलो कर लो क्योंकि कॉल मिल जाएंगी, पैसे आप कमा सकते हो crypto market से। लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में रखा हुआ है। साथ ही साथ INSTAGRAM पर भी आ जाना क्योंकि मैं आपके साथ यहाँ पर लाइव करता रहता हूँ। चलिए बात कर लेते हैं पहले मार्केट के बारे में, बिटकॉइन के बारे में बात कर लेते हैं। जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पर थर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के करीब ट्रेड कर रहा है। बिटकॉइन का अभी भी रेजिस्टेंस वही है, थर्टी टू के ऊपर आके सपोर्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आज आपकी सुबह अपडेट बताई थी आपको, ठीक है, और उस अपडेट में मैंने आपको क्लियर बताया था कि बिटकॉइन कोशिश करेगा बत्तीस हज़ार के लेवल को तोड़ने का। इवन बिटकॉइन कोशिश करेगा पहले कि वो यहाँ पर आपका थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर आके सपोर्ट क्रिएट कर ले। बिटकॉइन ने कोशिश करी, सपोर्ट नहीं क्रिएट कर पाया, तो बिटकॉइन का प्राइस अब नीचे आ रहा है। मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है, मार्केट का एक सिनेरियो सा यहाँ पर बन गया है कि पहले मार्केट पूरे दिन यहाँ पर हल्का हल्का पंप करती है और जैसे यहाँ पर छः सात बजते हैं उस टाइम पे यहाँ पर मार्केट हल्का हल्का डंप करने लग जाती है। तो कुछ मार्केट में हमेशा एक पैटर्न चलता है, तो उस पैटर्न पे अगर आप फोकस दोगे तो फिलहाल यही पैटर्न मार्केट में यहाँ पर चल रहा है। बाकी कुछ और अपडेट होगी तो मैं आपको बता दूंगा, कल सुबह आपको इसी चैनल पर अपडेट मिल जाएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं पहली न्यूज़ के बारे में। देखो, मैंने आपको बताया था कि साउथ कोरिया में यहाँ पर एक, अ, कमेटी बैठाई गई है, साउथ कोरिया में एक आपका इन्वेस्टिगेशन हो रही है, ठीक है, किसके ऊपर? luna coin के ऊपर, डो कॉइन के ऊपर, जिनके ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं कि इन्होंने टैक्स चोरी करा है काफ़ी बड़े अमाउंट का। अब एक न्यूज़ मैंने आपको बताई थी कि भाई साउथ कोरिया में एक्सचेंजेस के ऊपर कुछ ना कुछ वारदात हो रही है, एक्सचेंज के ऊपर पूरी आपकी एक इन्वेस्टिगेशन साउथ कोरिया अथॉरिटीज़ की तरफ से चल रही है। तो अब ये निकल के आया है कि, कि जितने भी आपकी साउथ कोरिया की एक्सचेंजेस हैं, जितने भी मेजर एक्सचेंजेस यहाँ पे, ठीक है, उनके सबके ऊपर यहाँ पर लगेगा फ़ाइन। और फ़ाइन क्यों लगेगा? सबके ऊपर यहाँ पर एक शू होने वाला है, यानी कि एक कोर्ट शू डलेगा और कोर्ट शू होने के बाद वहाँ पर एक फ़ाइन उनके ऊपर लगने वाला है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है क्योंकि भाई उन्होंने जिस वक्त यहाँ पर, अ, मार्केट में इतनी सारी वॉलेटिलिटी आ रही थी उस टाइम ही उन्होंने ट्रेडिंग क्यों बंद नहीं करी, क्यों उन्होंने उन्होंने लोगों को लगातार ठगते रहे, ठीक है। इस वजह से साउथ कोरिया में उनके ऊपर एक शू हो सकता है और साथ ही साथ उनको एक अच्छा खासा फ़ाइन देना पड़ सकता है, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी मेजर लोगों का, काफ़ी लोगों का, काफ़ी बड़ी कम्युनिटी का वहाँ पर लॉस हुआ है। कई लोगों ने अपनी जान तक गंवा दी है, कई लोगों ने अपनी पूरी पूंजी, अ, crypto market में luna coin में रखी हुई थी, तो भाई वो ख़त्म यहाँ पर हो चुका है। अच्छा, मैं एक चीज़ यहाँ पर उठाना चाहूँगा। देखो मेरे भाई, काफ़ी आप लोग कह रहे हैं कि क्रिप्टो का, ये जो crypto currency market है ये बेकार हो चुकी है crypto currency market में, कुछ नहीं रहा, crypto currency market scam है। तो भाई मैं तो बहुत पहले से देखता हुआ आ रहा हूँ, crypto market स्कैम नहीं है, बिल्कुल भी स्कैम नहीं है। अगर आपको लगता है crypto market स्कैम है तो भाई आपको अभी मेरे हिसाब से मार्केट के बारे में पूरी नॉलेज नहीं है। देखो ये जो हुआ है luna coin का, मैं खुद मानता हूँ कि luna coin का नहीं होना चाहिए था crypto market में, क्योंकि इससे क्या होगा, जो नए नए लोग आएंगे क्रिप्टो में उनका जो कॉन्फिडेंस है क्रिप्टो के ऊपर गिरेगा, जो कि बहुत गलत है। जो luna के साथ हुआ है, मेरे हिसाब से जो लोगों ने इन्वेस्टमेंट हुआ है, ये क्रिप्टो के लिए तो बेकार है ही, इन्वेस्टर्स के लिए बेकार तो है ही, ये ऊपर से एक क्रिप्टो के ऊपर धब्बा दे दिया है। ठीक है, ये उन लोगों के लिए अब बात बनानी आसान हो गई है जो कि क्रिप्टो को पहले से ही बेकार बताते थे। यार मेरे साथ अगर आप हो crypto market में पुराने, तो आपको पता होगी कि क्या पोटेंशियल है crypto market में। अगर आप crypto market में कब से हो आप पहले मुझे ये बताओ, ठीक है, क्या आप कौन से ईयर में आए, कौन से ईयर में आए, कौन से आप मंथ में आए, जल्दी फटाफट मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। उसके हिसाब से मैं जज कर सकता हूँ कि भाई आप पुराने हो या नहीं हो। ठीक है, जो पुराने हैं वो समझते हैं फॉर श्योर, उनका एक पॉजिटिव ही एक्सपेक्ट आएगा। अच्छा, अब बात कर लेते हैं गाइस, आप शॉक हो जाएंगे ये जान के कि जब luna में डंप हो रहा था तो एक व्यक्ति था जिसने पाँच मिनट में लगभग यहाँ पर पाँच मिनट में 1.6 बिलियन डॉलर का loss कर दिया। 1.6 बिलियन कितने होते हैं वो मैंने आपको थंबनेल में बता के रखा हुआ है। इतने सौ करोड़ रुपए का उसने पाँच मिनट के अंदर अंदर नुकसान कर दिया। और कौन है व्यक्ति? व्यक्ति को आप सब जानते हैं, एक दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है, उसका सीईओ है, एक सी जेड नाम है उनका। उन्होंने पाँच मिनट के अंदर अंदर, और आप ये सुनेंगे तो आप हंसेंगे, अभी इसका क्रिंज देखिए आप इस पार्ट का। <laughs> उस बंदे ने पाँच मिनट के अंदर अंदर 170 करोड़ रुपए का नुकसान कर दिया। सिर्फ पाँच मिनट में इतना उनके पोर्टफोलियो में डेप्रिसिएशन आ गया, क्योंकि उनके पास बहुत सारी होल्डिंग थी। अब जो कंपनी का सीईओ है, ठीक है, कंपनी का सीईओ आपका सीजेड है, एक डायरेक्टिंग मैनेजर है, फॉर श्योर बहुत बड़ी फर्म है, है ना, बाइनेंस बहुत बड़ा है, तो उसमें से एक डायरेक्टिंग मैनेजर ने सीधा सीजेड को टेक्स्ट करा, मैसेज करा कि भाई हमने लगभग पाँच मिनट में tera luna के डंप की वजह से 1.6 बिलियन डॉलर खो चुके हैं हम। और आपको पता है कि सीजेड का क्या रिप्लाई गया? You gonna be shocked ये सुन के। उन्होंने कहा it is just a money lol, कि सिर्फ ये एक पैसा है और उसके ऊपर लोल, लाफिंग आउट लाफ्टर। तो भाई इतने बड़े अमाउंट को कोई व्यक्ति सिर्फ ये कह सकता है कि लोल सिर्फ एक मनी है, एक, एक अमाउंट है, सिर्फ पैसा ही है, तो बहुत बड़ी बात होती है भाई अपने आप में। बाकी आपका कितना loss है ये तो मुझे पता ही है, क्योंकि आप लगातार कमेंट बॉक्स में कहते रहते हैं। कोई और अपडेट होगी तो फॉर श्योर मैं आपके लिए लेके आऊँगा। अच्छा, बर्निंग के ऊपर की एक अपडेट है, बर्निंग के ऊपर की ये अपडेट है कि भाई लूना फाउंडेशन में अभी वोटिंग हो रही है। वोटिंग में ज़्यादातर लोगों ने बर्निंग को दोबारा से यहाँ पर सपोर्ट किया है। अब बर्निंग को दोबारा से यहाँ पर सपोर्ट हुआ है तो ज़्यादातर चांसेस आपके बर्निंग के ही हैं। लेकिन आपका जो एक डो कौन है उसने बोला है कि बर्निंग से कुछ भी नहीं होगा क्योंकि इतनी ज़्यादा सप्लाई है, तो हम बर्निंग किस लेवल तक करेंगे और बर्निंग से कुछ होने का नहीं है, ये डो कॉन का लेवल है कहना है। लेकिन हम भी और आप भी ये चाहते हैं कि बर्निंग हो। डो कॉन का मानना कुछ अलग है। अब देखते हैं क्या इसके ऊपर स्टेटमेंट निकल के आती है। हालांकि 90% जो आपकी बोट्स हैं वो आपके बर्निंग के हित में ही गई हैं। गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर देना। Bye, take care and be safe.